हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सबका। आज हम बात कर रहे हैं राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, और ये हमने टॉपिक पढ़ा है, बहुत अच्छे से पढ़ा है और ज़रूर ही ये बिना बताए भले ये टेस्ट मैंने आपका लिया है, मतलब कि जब भी ये पेपर आपको मिला था उस समय आपको ये पता नहीं था कि आज है जो अपना टेस्ट अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का होने वाला है, लेकिन आपको बहुत अच्छा लगा होगा, नाम देखते ही मजा आ गया होगा, क्योंकि ये टॉपिक हम आ, मतलब बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं हम। तो शुरुआत करते हैं, आंसर वगैरह मिला लीजिए आप और कितने सही होते हैं। आज जरूर थोड़ा गर्व के साथ बता सकते हैं कि मैंने जो आज 40 में से इतने सही किए हैं, तो अच्छी बात है ये। शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है आउवा के ठाकुर। देखो अठारह सौ सत्तावन में सबसे मेन जो हीरो था वो यही थे, ठाकुर कुशाल सिंह, और पहला प्रश्न भी उनका ही है, तो बहुत अच्छी बात है। ठाकुर साहब द्वारा अंग्रेजों के समक्ष आत्मसमर्पण के बाद जांच के लिए कौन सा आयोग बना था, तो ये हमने पढ़ा था बहुत अच्छे से, मेजर टेलर आयोग, यानी कि डी ऑप्शन इसमें सही होगा। 1860 में उन्होंने आत्मसमर्पण कर दिया था और नवंबर 1860 में कुशाल सिंह है, मतलब कुशाल सिंह है, उनको निर्दोष साबित कर दिया था इस आयोग ने, है ना। ये भी ध्यान रखना है कि इनको कोई सजा नहीं मिली थी, मतलब ये क्या थे, निर्दोष थे, ये हमें पता होना चाहिए। पहला प्रश्न अपना कंप्लीट है, जांच के लिए मेजर टेलर आयोग बना था। दूसरा है राजस्थान का कौन सा क्रांतिकारी राजस्थान का मंगल पांडे कहलाता है। मंगल पांडे अपने इंडिया लेवल पे सबसे पहले शहीद हुए थे। अपने राजस्थान में कौन शहीद हुए थे, तो अमरचंद बांठिया। जब हमने पढ़ा था उस समय राजस्थान का मंगल पांडे नहीं पढ़ा था, लेकिन अब आप नोट कर लेना राजस्थान का मंगल पांडे हमने कहा, हमने जो पढ़ा था वहां अमरचंद बांठिया के साथ लिखा हुआ था प्रथम शहीद, तो इंडिया लेवल पर प्रथम शहीद ये थे, तो यहाँ अपने यहाँ ये हो जाएगा। नेक्स्ट है नीमच छावनी के सैनिकों ने विद्रोह के बाद दिल्ली जाते समय किस अन्य छावनी में पहुंचकर वहां पर भी, तो इस तरह का मैप है राजस्थान का, नीमच की स्थिति बढ़ती है ये, यहाँ से निकले वो तो बीच में पड़ता है देवली, और इस देवली से होते हुए इन्होंने वहां विद्रोह किया था, टोंक वाला देवली, ये आपको पता होना चाहिए। दिल्ली जा रहे थे, इस चीज में दिल्ली है यहाँ पर। तो नेक्स्ट अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे। अब ये प्रश्न है जो हमने नहीं पढ़ा है, न अपने नोट्स में था न क्या था, और फिर भी अगर बाई चांस ये प्रश्न आ जाता है तो पामरस्टन का नाम हमें याद होना चाहिए, जॉर्ज पामरस्टन, ये ध्यान होना चाहिए हमें। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जो ये क्या थे, प्रधानमंत्री थे, जॉर्ज पामरस्टन। अब इनका नाम यहाँ पर पूछने का क्या पर्पज है, बहुत ज्यादा कुछ नहीं है, लेकिन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद देखो ये ज्यादा प्रभाव में आ गए थे, कंपनी कमजोर पड़ गई थी इस कारण। तात्या टोपे ने पहली बार राजस्थान में कहाँ एंट्री की थी, कब एंट्री की थी, तो अगस्त अठारह सौ सत्तावन में ये आए थे, और सबसे पहले अपने मांडलगढ़ जिंदाबाद है, वो भी आपको पता ही है। तो अगस्त अठारह सौ सत्तावन कौन से ऑप्शन में आ रहा है, तो दूसरे ऑप्शन में आ रहा है, ये बहुत अच्छे से हमने पढ़ रखा था। तारीख अगर नहीं लिखी है तो अगस्त अठारह सौ सत्तावन आप लिख लेना वहां जहां मांडलगढ़ लिखा हुआ है पहली बार। नसीराबाद में विद्रोह प्रारंभ करने वाली सैनिक टुकड़ी कौन सी थी, तो ये हमने देखा था, पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री है, पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री, तो पहला ही ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा।
और फिर नेक्स्ट है 18 सितंबर अठारह को ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत के नेतृत्व में जोधपुर के किस पॉलिटिकल एजेंट को मारकर आउवा के किले पर, किले के दरवाजे पर टांग दिया था? तो मेक मोशन मोक मेसन लिखा हुआ है यहाँ पर, यही है मेक मोशन मोक मेसन जो भी हम नाम पढ़ते हैं वो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान राजस्थान में अठारह की क्रांति का केंद्र नहीं रहा था? तो बाकी जैसे केंद्र हैं उनमें नसीराबाद है, भरतपुर, नीमच, देवली, टोंक, अलवर, अजमेर है, एरिनपुरा है, आउवा है, धौलपुर है, कोटा है, ये काफी फेमस जगह रही है। लेकिन जयपुर है वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बहुत ज्यादा चर्चा में नहीं रहा था। कारण क्या था जो भी समझ लो, क्योंकि वहां का जो राजा था वो निश्चित रूप से उनके प्रभाव में था, अंग्रेजों के प्रभाव में था, तो वो तो अंग्रेजों की मदद करेगा इस कारण से। और नेक्स्ट है, अंग्रेजों ने अपनी शपथ भंग की, क्या उन्होंने अवध पर अधिकार नहीं किया? अतः उन्हें ये अपेक्षा नहीं करनी चाहिए कि भारतीय अपनी शपथ का अनुपालन करेंगे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के संदर्भ में ये डायलॉग है जो किसका है, ये कथन किसने कहा था? तो ये हमने देखा भी था, नाम है जो नाम अपने जब भी पढ़ रहे थे नोट्स में नाम भी आया था, एक हीरा सिंह आया था नाम, हीरा सिंह के पहले एक नाम आया था शपथ लेने से मना करने वाले का, उसका नाम था मोहम्मद अली बेग। तो यहाँ पहला ऑप्शन है जो सही हो जाएगा अपना। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय नीमच छावनी का सुप्रीम सुपरिंटेंडेंट कौन था? तो कप्तान लॉयड यहाँ पर सही उत्तर है। दूसरा ऑप्शन नोट्स में नहीं था, अब हेड कर लेना आप, जहां पर नीमच छावनी लिखा हुआ और उसमें डैश करके सुपरिंटेंडेंट और लॉयड, कप्तान कैप्टन लॉयड ऐसे लिख लेना। और, और अगर क्या कहते हैं रूल ऑफ रिजेक्शन से करते हैं आप तो मेजर बटन कोटा का था, सोबर्स है जो मतलब कि मेवाड़ का था, तो दो अलग हो गए। अब क्वांटम और लॉयड बचा है, तो फिफ्टी फिफ्टी तक आ गया था मामला, लेकिन क्वांटम का नाम तो अभी इसमें तो नहीं आ रहा है, तो कैप्टन लॉयड का नाम आप सुपरिंटेंडेंट के रूप में लिख लेना नीमच के साथ। और नेक्स्ट इलेवेंथ नंबर जो क्वेश्चन है उसको देखते हैं। यहाँ है सुमेलित कीजिए और कूटों में से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। तो ये बहुत इजी लग रहा है मुझे, आराम से हम जो इसको सही कर सकते हैं। जैसे नसीराबाद में बंगाल नेटिव इन्फेंट्री थी तो पहले में पहला आना चाहिए। और फिर खेरवाड़ा है तो खेरवाड़ा में मेवाड़ भील कोर थी, ये भी हमें पता है अच्छे से। और जोधपुर लीजन है वो कहाँ थी तो बहुत अच्छे से पता है हमें कि एरिनपुरा में जोधपुर लीजन थी। और नीमच में है जो फर्स्ट बंगाल केवेलरी थी। तो इस तरह से इनको हमने ऐड कर लिया। हालांकि यहाँ पर तो क्रांति नहीं हुई थी, ये हमें पता है बहुत अच्छे से, तो जिनका पता है तो उनका नाम कम आया होगा जरूरी। मेवाड़ भील कोर का कहीं नाम नहीं आया, या बंगाल केवेलरी का नाम भी नहीं आया। लीजन ने तो लड़ाई की थी कुशाल सिंह के खिलाफ, नहीं कुशाल सिंह के साथ। और बंगाल नेटिव इन्फेंट्री ने सबसे पहले यहाँ पर वो जो पेनी न्यूब्रो इनको निपटा दिया था, वो ही है। तो इसमें इसका मतलब हो गया पहले में पहला चाहिए हमें, तो पहले में पहला दो जगह है। फिर बी में क्या चाहिए, बी में चाहिए थर्ड, तो बी में थर्ड वाला पहले में पहला और बी में थर्ड यानी चौथा ऑप्शन है जो इसका सही उत्तर हो जाएगा।
और नेक्स्ट बात करते हैं, बारहवां क्वेश्चन है, अठारह सौ की क्रांति के प्रमुख कारण कौन से थे? तो कारण हमें पता लगाने हैं, शायद तक लास्ट वाला ऑप्शन है जो सही हो जाएगा इसमें, क्योंकि उपरोक्त सभी होते हैं ज्यादातर ऐसे प्रश्नों में आंसर। देखो, राजपूताना के शासकों के साथ सहायक संधियों के बाद अंग्रेजों ने देसी रियासतों के प्रशासन और मामलों में हस्तक्षेप करना प्रारंभ कर दिया था। बिल्कुल सही बात है। अंग्रेजों के हस्तक्षेप से राज्य की आय कम हो गई थी, इसलिए शासकों को अपने खर्चों में कटौती करनी पड़ी। यह भी बिल्कुल सही है। राज्यों के साथ संधियाँ कर नमक अफीम पर एकाधिकार करना, क्योंकि इनके बिजनेस से काफी पैसा कमाया जा सकता था, इस कारण। फिर ये लास्ट हो गया कि उपयुक्त सभी कथन है वो शामिल है, तो लास्ट वाला ऑप्शन इसका सही आंसर। नेक्स्ट है, अठारह सौ की क्रांति के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? मतलब एक असत्य कथन है जिसका हमें पता लगना चाहिए। तो बात करते हैं, इस समय राजस्थान में अंग्रेजी सत्ता का केंद्र व प्रतीक अजमेर, बिल्कुल सही बात है। शस्त्रागार भी था, ये भी सच है। जयपुर एकमात्र रियासत थी जिसमें राजा के साथ वहां की आम जनता ने भी अंग्रेजों का साथ दिया, क्योंकि वो इतना ज्यादा है जो सपोर्ट नहीं कर पाए थे। और दूसरा जो कथन है वो भी सही है। तीसरा है, विद्रोह के समय राजस्थान में स्थित छह छावनियों में से सबसे शक्तिशाली छावनी नसीराबाद थी, एरिनपुरा नहीं थी, यानी कि तीसरा ऑप्शन है इसमें वो सत्य नहीं है। तो यहाँ तीसरा ऑप्शन आपको सही मानते हुए आंसर देना है। और लास्ट है, इस समय राजस्थान में सरकारी खजाना व अन्य राजकीय संपत्ति अजमेर में थी, ये सही है बिल्कुल। इसीलिए अजमेर है उसको ज्यादा बढ़िया ढंग से कंट्रोल रखना चाहते थे अंग्रेज, क्योंकि वो एक तो केंद्र है जहां से सारी चीजें मैनेज होती थी। राजस्थान का दूसरा भामाशाह जिन्होंने रानी लक्ष्मीबाई और तात्या टोपे को धन देकर काफी मदद की थी, तो अमरचंद बांठिया के बारे में हमने पढ़ा था। और अमरचंद बांठिया के साथ जो हुआ वो भी हमने पढ़ा था, काफी जो स्थितियां खराब हो गई थी, इनको सबसे पहले शहीद भी रहे थे। हाँ, अंग्रेजों ने इनके साथ जो अत्याचार किए थे, अगर उनको हम देखें, अगर कहानी के रूप में पढ़े, तो इनका एक बेटा आठ साल का था, उसको तोप के सामने बांध के उड़ा दिया था अंग्रेजों ने। तो इनके ऊपर क्या बीती होगी, लेकिन इन्होंने जो काम किया था वो उस समय जो सही काम था उन्होंने किया था। आगे है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के समय बांसवाड़ा डूंगरपुर के शासक कौन कौन थे? तो लक्ष्मण सिंह है जो बांसवाड़ा के राजा थे और उदय सिंह है वो डूंगरपुर के राजा थे। और ऑप्शन में अगर देखें अपन तो यहाँ जो पहला ही ऑप्शन है अपना वो सही हो जाएगा। सोलहवां प्रश्न है, उसमें पूछा है कि अलवर के किस महाराजा ने आगरा दुर्ग में कैद अंग्रेजों और उनके परिवारों को छुड़ाने के लिए अपनी सेना सहित गए, परंतु रास्ते में विद्रोहियों ने इन्हें हराकर खजाना लूट लिया, तो वो विनय सिंह थे। तो विनय सिंह का नाम याद रखना, विनय सिंह कहाँ के राजा थे? अलवर के। मुशी महारानी वाले जब भी नाम पढ़ा है वहां तो थोड़ा बहुत याद आ रहा होगा, वही है। और ये प्रयास करते हैं लेकिन सफल नहीं होते। सोलह के बाद सत्रहवां क्वेश्चन देखते हैं आगे हम। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के समय किस शासक ने सेना का नेतृत्व स्वयं किया था? मतलब ऐसा कौन था जो खुद सेना के साथ गया था? तो वो थे सरदार सिंह बीकानेर के। ये खुद है जो बाड़लू नामक जगह है हिसार में, वहां तक चले गए थे, ये हमने पढ़ा भी था बहुत अच्छे से। नेक्स्ट है लॉर्ड डलहौजी की हड़प नीति के अनुसार झांसी को ब्रिटिश साम्राज्य का अंग कब बनाया गया? अब इंडिया लेवल का क्वेश्चन है, लेकिन अब आ गया है तो फिर हम बात कर लेते हैं। अठारह सौ सत्तावन से पहले का ही आएगा, इसमें अठारह सौ तिरपन सही है।
नेक्स्ट है अठारह सौ की क्रांति के विद्रोह के बाद किस रियासत ने रियासत की तोपों की सलामी कम कर दी गई? बहुत अच्छे से हमने देखा था ये, और इसका जो सही उत्तर है वो है कोटा। करौली की बढ़ाई गई थी, कोटा की कम की गई थी। और राम सिंह थे यहाँ राजा, राम सिंह द्वितीय, और फिर वो जयदयाल और मेहराब खान ने उनसे झूठे साइन करवा लिए थे, वो पूरी कहानी है जो आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है अठारह सौ की क्रांति के समय सिरोही रियासत का पॉलिटिकल एजेंट कौन था? क्या प्रश्न है? जेडी हॉल। अब ये हमने अपने नोट्स में है जो नहीं देखा है तो अब आप है जो पी ए कर लेना, आगे सिरोही कर ले, मतलब कि सिरोही का पी ए और आगे फिर जेडी हॉल का नाम लिखना है, ठीक है। ये है सिरोही, सिरोही में। और रूल ऑफ रिजेक्शन, रिजेक्शन से आप इसका आंसर ला सकते थे, क्योंकि मॉरिसन, ईडन और बर्टन को हमने अलग जगह पढ़ रखा है, इधर मारवाड़ है, इधर कोटा है और इधर जयपुर है, तो बचा ही एक ही है, वही आंसर हो जाएगा। तो कभी-कभी रूल ऑफ रिजेक्शन या थोड़ा पढ़ना भी अपने वहाँ काम आ सकता है एग्जाम में। आगे है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भरतपुर रियासत का पॉलिटिकल एजेंट कौन था, ये भी हमें पता होना चाहिए और हमने ये पढ़ा भी है। अभी देखो मॉरिसन है जो मैंने अलग बता दिया, मारवाड़ बता दिया, लेकिन मॉरिसर है, मॉरिसन है वो कहाँ का था, भरतपुर का था। यहाँ पर भी लिखा हुआ है, वैसे मैं और लिख देता हूँ नाम ताकि मुझे भी याद रहे। और मॉरिसन नाम थोड़ा मेघ मोशन से मिलता जुलता है, वो मेघ मोशन है जो मारवाड़ का था। नेक्स्ट है नसीराबाद छावनी के बारे में कौन सा कथन है वो सत्य है, ये पूछा गया है। तो इसमें देखो प्रश्न मतलब कि पहला जो ऑप्शन है क्रांति के समय नसीराबाद में सत्य कथन चाहिए या, तो सत्य कथन चाहिए तो थोड़ा अलग लेवल के कथन रहेंगे, ये गलत रहेगा। जैसे क्रांति के समय नसीराबाद में पंद्रहवीं तीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री भारतीय तोपखाने की टुकड़ी तब फर्स्ट बम्बई लॉन्सर्स के सैनिक विद्यमान थे। अब ये कथन है वो सत्य नहीं है, तो फिर सत्य कथन कौन सा है? सत्य कथन तो लग रहा है ये तो, पंद्रहवीं तो थी बिल्कुल, तीसवीं भी थी, और बंगाल इनका नाम है, पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री, तीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री, और भारतीय तोपखाने की टुकड़ी जो कि मतलब तोप वाला काम देखती थी। और ये अब एक एडिशनल नाम है, इसको आपको याद रखना है, फर्स्ट बम्बई लॉन्सर्स। और कुछ सैनिकों को फिर यहाँ से हटा दिया गया था और इसी कारण ज्यादा विश्वास फैला था। क्रांतिकारी सैनिकों ने अंग्रेज अधिकारियों की हत्या कर नसीराबाद छावनी और बाजार को लूटकर 18 जून को दिल्ली पहुंचे थे। तो अंग्रेज अधिकारियों की हत्या हुई थी, ये हमने बहुत अच्छे से पढ़ा था, बहुत अच्छे से पढ़ा था, है ना। न्यूग्रो है, स्पॉटिसवुड है, पेनी है, ऐसे तीन चार पांच नाम देखे थे हमने। और नेक्स्ट है भारतीय सैनिकों पर नियंत्रण रखने के लिए डीसा से यूरोपियन सेना कुछ तोपें मंगवाई गई थी, तथा इस तथ्य को गुप्त रखा गया था। हाँ, तो यूरोपीय सेना, यूरोपियन सेना है मतलब कि अंग्रेजों की खुद की सेना आ गई, तो कंट्रोल के हिसाब से ही आई थी। मेजर सोबर्स ने बागी सैनिकों को बंदी बनाने का आदर्श दिया था, लेकिन सोबर्स की जो फाइल है जो काम नहीं कर पाई, यहाँ जो सी वाला ऑप्शन है वो इसमें सही हो जाएगा। बागी सैनिकों को बंदी बनाने के लिए जो काम किया था वो सोबर्स के बजाय किसने किया था, प्रीचार्ड ने। ये भी नाम याद रख लेना, प्रीचार्ड, मेजर प्रीचार्ड।
नेक्स्ट है, अठारह सौ की क्रांति के असफलता के प्रमुख कारण कौन कौन से थे? राजस्थान की रियासतों में संगठन और एकता का अभाव था तो क्या था क्या? ऐसा अगर देखा जाए तो तो बिल्कुल था, ये सच है, असफल इसी कारण हुई थी, क्योंकि संगठन और एकता के बिना कोई चीज़ है जो बढ़िया नहीं हो सकती। क्रांतिकारी नसीराबाद से सीधे दिल्ली न जाकर अजमेर पर आक्रमण करते तो शायद क्रांति का स्वरूप कुछ और ही होता। तो ये भी ठीक बात है। फिर नेक्स्ट है, राजस्थान के विद्रोहियों में आपसी एकता, संपर्क का अभाव, ये भी सच्ची है, बड़े लेवल पर भी और दोनों कुल मिला के। राजस्थान, मेवाड़ और जयपुर के राजाओं ने तात्या टयोग तात्या टोपे का सहयोग नहीं किया था। तो ये बात भी है जो मुझे लग रहा है कि क्या है, सत्य है। मतलब कि कारण है एक तरीके से ये सत्य भी है, असहयोगी ही था। ज़्यादातर जो छोटे लेवल के सामान थे और ऐसे राजा जो बहुत ज़्यादा प्रभावशाली रियासत के राजा नहीं थे, उन्होंने मदद की थी। बाकी ज़्यादातर जो बड़ी रियासतें हैं, उन्होंने मदद नहीं की थी, वो खुद ही नेता बन रहे थे। तो लास्ट वाला ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, जोधपुर लीजन के क्रांतिकारी सैनिकों को किसके द्वारा नेतृत्व प्रदान किया गया था? ठाकुर आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह द्वारा। कुछ जगह नाम कुशाल भी आता है, कुशाल भी आता है, देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह, तीसरा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा चौबीसवें में। मीर आलम खां व उनके परिवार द्वारा भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के समय राजस्थान के किस राज्य में विद्रोह में अग्रणी भूमिका निभाई गई थी? तो यहाँ मीर आलम खां का नाम आते ही हमें पता चल जाएगा कि यहाँ पर मामला है वो राजस्थान की एकमात्र मुस्लिम रियासत टोंक का है, तो टोंक सही है इसमें। दिसंबर अठारह सौ को तात्या टोपे ने पुनः राजस्थान में आकर किस रियासत पर क्रांतिकारियों का अधिकार करवाया था? मतलब क्रांतिकारियों की मदद की थी, तो बांसवाड़ा पर अधिकार किया था इन्होंने, तो यहाँ पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, दिसंबर अठारह सौ किस आयोग की सिफारिश पर ठाकुर कुशाल सिंह को रिहा किया गया? तो ये एक बार तो पहले प्रश्न में देख चुके हैं, एक बार वापस आ गया है तो बढ़िया है, रिवीजन हो गया आपका। मेजर टेलर आयोग। भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में जो भोजन सामग्री क्रांतिकारी संदेश के साथ गाँव में वितरित की जाती थी और वो क्या थी? तो चपाती। ये प्रतीक ही बन गया था कमल और चपाती, तो ये आपको याद रखना है। रूल ऑफ़ रिजेक्शन से हट जाता, जैसे ब्रेड हट जाता है ना, तो चपाती है वैसे अब याद रख लेना, प्रतीक के रूप में वितरित की जाती थी ये। तात्या टोपे किस एक रियासत को छोड़कर बाकी प्रत्येक रियासत में घुमा था? ये हमने बहुत अच्छे से देखा था, क्योंकि जैसलमेर है वो थोड़ा सा अंदर पड़ता है, या कह सकते हैं कि वहां पहुंचना थोड़ा मुश्किल सा रहता है, पत्थर की टांगे ले जा सकती हैं, ये हम आज ही क्लास में डिस्कस कर रहे थे, वही चीज है। तो नेक्स्ट है, सुमेलित कीजिए और कूटों को सही मिलान कीजिए। तो यहाँ जो नेता हैं उनके नाम है और आराम से, जैसे धौलपुर में देखो रामचंद्र और हीरा लाल है, हमसे पढ़ा था। हीरा सिंह है नीमच में भी है, इस कारण से हीरा हीरा लाल तो पक्का याद करवाया था मैंने, तो याद होगा आपको।
फिर जैसे टोंक की अगर बात करें तो टोंक में देखो गुर्जर मेव तो नहीं है, टोंक में है मीर आलम, अभी प्रश्न में देख के भी आए हैं हम। और फिर मेहराब खां का नाम हमने देखा था, कोटा के साथ इनका नाम आएगा, तो फिर एक ही बचा है, गुर्जर और मेव भरतपुर में आ जाएँगे। तो इसका मतलब पहले में एक चाहिए, पहले में एक दो में है, फिर दूसरे में चाहिए तीन, दूसरे में तीन इसी में है, बस ये चौथा ऑप्शन है वो इसका आंसर हो गया। किस अंग्रेज अधिकारी ने केसरी सिंह की ब्रिटिश विरोधी गतिविधियों को देखकर मेवाड़ महाराणा को उसके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए कहा, परंतु महाराणा उसके खिलाफ कार्रवाई करने का साहस नहीं जुटा सका? तो ये प्रश्न पूछा गया है, हम बात कर लेते हैं। पैट्रिक लॉरेंस। किस अंग्रेज अधिकारी ने केसरी सिंह की ब्रिटिश विरोधी गतिविधियों को देखकर मेवाड़ महाराणा को उसके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए कहा, परंतु महाराणा उसके खिलाफ कार्रवाई करने का साहस नहीं जुटा सका? तो कारण क्या है? उसका कारण ये है कि उस समय केसरी सिंह है वो भी थोड़े से प्रभावशाली थे, इस कारण। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान राजस्थान का एकमात्र सुनियोजित संघर्ष किस राज्य में हुआ था, कौन सी रियासत थी? तो देखो, जहाँ जनता अगर सपोर्ट कर रही है और कोई वकील उनको लीड कर रहा है तो वो सब चीजें जो सुनियोजित रहेगी बिल्कुल, क्योंकि राजा को नजरबंद कर दिया गया था, जनता ने खुद साम्राज्य अपने हाथ में ले लिया था, जो भी अंग्रेज अधिकारी थे उनकी हत्या कर दी थी, तो ज्यादा थोड़ा सुनियोजित इसको कहा जा सकता है। बत्तीस के बाद तैंतीसवां क्वेश्चन देखते हैं। जोधपुर लीजन में सूबेदार के पद पर काम करने वाले गोजन सिंह के बारे में यहाँ प्रश्न आया है। 21 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को माउंट आबू में अंग्रेज अधिकारियों पर आक्रमण कर माउंट आबू पर अधिकार कर लिया था। ये हमने नोट्स में नाम नहीं देखा था, अब आपको याद रखना है। नाम भी तगड़ा है, पहली बार जिंदगी में सुना है नाम, मैंने भी पहली बार ही देखा है, गोजन सिंह, याद रखना है। कहाँ के थे ये? जोधपुर लीजन में सूबेदार के पद पर थे ये। और कहाँ काम किया था इन्होंने? माउंट आबू में। किनका काम तमाम किया था? काम तमाम का मतलब अंग्रेज अधिकारियों पर हमला करके और अधिकार करने का। गोजन सिंह याद रखना। निम्नलिखित में को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए गूट। ये प्रश्न है जो मुझे अच्छा लगता है, ऐसा प्रश्न खूब ही ऐसे प्रश्न आते रहे तो बढ़िया है। एग्जाम में सारे प्रश्न ऐसे आए तो, क्योंकि ये एक हाथ से पता चल जाता है। जोधपुर में रामचंद्र और हीरालाल है, पक्का ही है अपना। और टोंक में नासिर मोहम्मद भी टोंक में ही है, मीर आलम भी है। और फिर झालावाड़ का हम जानते हैं, जिस झालावाड़ में मामा भान मामू भांजे इसलिए फेमस हैं। और ठाकुर हरनाथ हैं, उनका संबंध जो किससे है, जोधपुर से है। अब ठाकुर हरनाथ का नाम नहीं सुना होगा आपने, लेकिन ठाकुर हरनाथ भी, क्योंकि जोधपुर में काफी सारे जैसे सेनापति ओनाड़ सिंह हैं और पृथ्वी सिंह भी हैं, अलग अलग नाम ऐसे हमने देखे थे, तो उन्हीं के बीच में ये भी हमें याद रखना है। क्रांतिकारी, क्रांतिकारियों के नामों में भी ठाकुर हरनाथ का नाम नहीं आया था, लेकिन अब आपको ऐड कर लेना। बाकी रामचंद्र और हीरालाल का नाम हमने बहुत अच्छे से पढ़ रखा है, नासिर मोहम्मद का पढ़ रखा है। पहले में एक चाहिए, दो में आ गया, और फिर दूसरे में क्या चाहिए, तीन चाहिए, तो वो हर बार एक का एक वही आंसर है जो बनता जा रहा है, यहाँ पर भी चौथा है।
नेक्स्ट है, अरे ये राजा लोग देशपति ज़मीन का ठाकर छे, जे सारा हिमालय का गलियाई निसराया। क्या बात है। ये तो कितनी बढ़िया लाइन है। अभी ये हाड़ौती में लग रही है मुझे, क्योंकि छह शब्द है हाड़ौती में आता है तो हाड़ौती के तो लेखक ही सूर्यमल मिश्रण ही है यहाँ तो इसका मतलब दूसरा ऑप्शन सही है। अब मैं एक बार और वापस से बोलने का प्रयास करता हूँ। अरे ये राजा लोग देशपति ज़मीन का ठाकर छे, जे सारा हिमालय का गलियाई निसराया। तो मतलब तो अभी मेरे भी समझ में नहीं आ रहा है क्या है ये, लेकिन ठीक है, इसमें छह से पता चल रहा है अपने कि ये जो हाड़ौती है बोली, और इसके जो कवि हैं वो हैं जो सूर्यमल मिश्रण है। राम सिंह द्वितीय के दरबारी थे, जिन्होंने काफ़ी शानदार किताबें लिखी हैं, वीर सतसई के लेखक हैं, तो फिर और क्या चाहिए। और नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों में से सत्य कथन आपको छांटना है। तो पहला है मीर आलम खां टोंक के नवाब वज़ीर खां के मामा थे, बिल्कुल ठीक है, पहला सही है। नेक्स्ट है रोशन बेग अठारह सौ अट्ठावन में मेजर जनरल रॉबर्ट्स की सेना से लड़ते हुए मारे गए थे, ये भी सही है। तो पहला और दूसरा तो क्या हो गया, सही हो गया। और आगे बात करते हैं, आगे के वो, वो किधर गए, दो ऑप्शन है जो इधर है अपने पास। सूजा कंवर राजपुरोहित का संबंध बीकानेर से है, नहीं नागौर से है भाई साहब। सूजा कंवर राजपुरोहित है जो बीकानेर के नहीं है, कहाँ के हैं, नागौर के हैं। नागौर में भी खास तौर से अगर नाम आ जाए तो लाडनू के हैं, लाडनू आपको याद रखना है नाम। और नेक्स्ट क्या है, जो ऑप्शन नंबर चार है वो दे रखा है, हरदयाल भटनागर का जन्म कोटा राज्य में हुआ था। मूल रूप से हरदयाल भटनागर हैं वो है जो कामा भरतपुर के थे, तो जन्म है जो कोटा में नहीं हुआ था, काम नेतागिरी वहां कर रहे थे, वकील वहां थे, लेकिन कहाँ के थे ये, कामा भरतपुर के थे। तो ये दोनों चीजें हैं जो अगर आप और नोट करना चाहें तो अपने नोट्स में एड ऑन कर सकते हैं। हालांकि अपना जो बी एस टी सी है उसमें इतना लेवल तो नहीं आने वाला है कि इतना मतलब डीप पूछा जाए। अपने एस टी सी में एक क्वेश्चन आएगा, हरदयाल का संबंध कौन से क्रांत मतलब की रियासत से है, वो तो कोटा आ जाएगा आंसर। बाकी जन्म उनका कामा भरतपुर में हुआ था। तो यहाँ पर जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा अपना एक और दो, क्योंकि वो दोनों लाइनें हैं जो सही थी, इन दोनों में एड्रेस गलत लिखा हुआ है। नेक्स्ट है लोटराम जाट के बारे में निम्नलिखित में से असत्य कथन नहीं है, मतलब कि सारे के सारे कथन है जो वो शायद तक सत्य निकलने वाले। देखो लोटराम निठारवाल जाट का जन्म रिंगस सीकर में हुआ, तो ये सही है। लोटराम ने जवारजी बालू नाई साकू लोहार करना मीणा के साथ मिलकर, ये देखो सांप्रदायिक सद्भाव की बढ़िया मिसाल पेश की थी इन्होंने, मिलकर डूंगर जी मैं जो बोल गया सांप्रदायिक सद्भाव नहीं, इसको क्या कहेंगे हम, सामाजिक सद्भाव। मिलकर डूंगर जी को आगरा के किले से रिहा करवाया था, तो ये भी बिल्कुल सही है। इनके रिंगस के ठाकुर से अनबन होने के बाद अपनी बहन के पास बठोट, बठोट पाटोदा का नाम आया ही था, हमने पढ़ा था जब भी लुटेरे लोक देवताओं की बात की थी उस समय, ये भी सही है। और इनकी मृत्यु 1855 में हुई थी, तो यानी कि सभी कथन है वो जो क्या है, सत्य है एक तरीके से, असत्य कथन नहीं है, मतलब सभी सत्य है।
और आगे है मंडावा ठाकुर आनंद सिंह जी के बारे में है ये। मंडावा के ठाकुर आनंद सिंह ने कुछ समय के लिए तात्या टोपे को मंडावा में शरण दी तथा धन रसद सामग्री वगैरह देकर सहायता की थी। तो मंडावा के ठाकुर कौन थे? आनंद सिंह, ये ध्यान रखना है। और मदद किसकी की थी? तात्या टोपे की। हमने ये भी पढ़ा था कि सीकर के सामंत को जो जान से मार डाला था अंग्रेजों ने सहायता के लिए। तो यहाँ कुछ क्षेत्र था जहाँ के जो सामंत थे या जागीरदार थे, उन्होंने मदद की थी उनकी। अठारह सौ की क्रांति के समय आउवा के युद्ध में लड़ते हुए वीर गति को कौन प्राप्त हुआ था? क्या बात है, भैरव सिंह जोधा। जितने नाम आ रहे हैं उनमें जो सही है वो है ये। आउवा के युद्ध में ये जो वीर गति को प्राप्त हुआ था भैरव सिंह जोधा। ये अपने हमने नहीं पढ़ा है नोट्स में, तो प्रश्न तो देखो बनाया जा सकता है, संभव है सारी चीजें जिनके पास पूरी की पूरी किताबें लिखी हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में खूब सारे अंग्रेजों ने किताबें लिखी हैं, अंग्रेजी में जो काफी सारी किताबें हैं। और अपने यहाँ के भी काफी सारे लेखक हैं जिनमें जैसे वीर सावरकर हैं, उन्होंने जो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम भी कहा था वो उन्होंने भी लिखा है। तो वहां से जानकारी निकाल के ऐसे प्रश्न बन सकते हैं। भैरव सिंह जोधा का नाम आपको याद रखना है, आउवा के युद्ध में ये लड़े और मरे। एक चेलावास का युद्ध भी पढ़ा था हमने एक, तो ये आउवा के युद्ध की बात कर रहे हैं भैरव सिंह जोधा की। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्या लास्ट है प्रश्न है, अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन में किस व्यक्ति ने ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट के घर पर किए आक्रमण में सक्रिय भूमिका निभाई थी? तो खवास खान या एवाज खान है, जिसको ये कोटा का था और 1860 में इसको भी फांसी हो गई थी। तो खवास खान, खवास खान या उर्फ एवाज खान, उर्फ एवाज का मतलब ऐसे समझना, इसी को एवाज खान भी कहते हैं, इसी को खवास खान भी कहते हैं। अठारह सौ सत्तावन में है जो ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट के घर पे आक्रमण में सक्रिय भूमिका निभाई थी और 1860 में इसको क्या दे दी गई थी? फांसी दे दी गई थी। ये आपको पता होना चाहिए, एजेंसी में ही फांसी देकर मार डाला था। तो ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति वैसे जि, जिस लेवल के प्रश्न होने चाहिए थे उससे तो मुझे लगता है कि थोड़े से हार्ड टाइप के क्वेश्चन है, फिर भी बहुत अच्छे से हमने जो कुछ नई चीज़ें भी देखी हैं, अपना जो कुल मिला के यहाँ जो आपके बीस पच्चीस मिनट खर्च होंगे तो उसका कहीं ना कहीं और क्लियरिटी आएगी इस टॉपिक को लेकर, फायदा रहेगा अपना। बाकी जो मेन नोट्स हैं उनका एक बार रिवीजन आपको जैसे पेपर दे दिया है आपने, एक बार वापस से देख लेना, कोई चीज़ अगर नहीं आई है तो उसको वहीं ऐड कर लेना, ज़्यादा बढ़िया रहेगा। ओके, धन्यवाद।